महाराज नल धर्मात्मा पुरुष और देवता जेशे शुन्दर चारो वेद कंठस्त अठारा पुराणों का ग्यान समस्त इस्म्रतियों का ग्यान समस्त पुल्णियों के रहास्य को जानने वाले और अर्ष विद्वा के बिश्व में सबसे बड़े ग्याता बहुत सी कलाओं में प्रवीन शाक्षात अगनी देव प्रशन होकर इनको आशिरवाद दिया था जहां चाओगे वहां अगनी प्रगट हो जाएगी और अगनी की भरी ज्वाला में तुम प्रवेश करोगे तो तुम्हारा रोम भी नहीं जुलसेगा वरुन दिवताने प्रशन होकर आशिरवाद दिया तुम्हारे गले पर पड़ी हुई पुस्प की माला कभी कुमलाएगी नहीं जहां चाओगे वहीं जल उपस्तित हो जाएगा बड़े प्रतापी धर्मराज जी ने प्रगट होकर आशिरवाद दिया था तुम जो रशोई बनाओगे उसमें अम्रत का श्वाद होगा और तुम्हारी अंतिम शुबगती होगे अहिशे देव वर्दानियों से वर्दान प्राप्त की हुए कलियुग उनको देख करके जला जब कोई धर्मात्मा पुरुष का यस प्रगट होता है और अपवित्र पापाचारी अंताह करण में वो यस जाता है तो वो द्वेश का रूप धारण कर लेता है जलन पैदा हो जाती कि कैसे इसके यस का नाश हो कैसे ये शंकट में फशे कैसे ये दुखी हो कलियुग ने निश्चे किया कि इनको मैं बरवात कर दूँगा नश्ट कर दूँगा देखो एक हरी का आश्रे मात्र नहीं है और संपुर्ण सास्त्र और धर्म के गयाता है कलियुग बारा वर्ष तक इंतजार करता रहा कि कैसे प्रविश करो इनमें तो कोई दोश ही नहीं है और बिना दोश के आक्रमन किया नहीं जा सकता एक दिन वो लगुशंका करके पैर नहीं दोया, आच्मन नहीं किया ऐसे ही अर्ग देने लगे शूरी को किसी गार्चिंतन में होंगे राज्यकारे में बस यह उशर मिल गया, कल्यूक प्रवेश कर गया उनकी बुद्धे में प्रवेश कर गया देखो अपने लोग कितने अशावधान है हमारा खान पान अशुद, हमारा ब्यवहार अशुद, हमारे विचार अशुद कैसे हम कल्युक के प्रवाह हमें नहीं बहेंगे कल्युक का प्रवाह है व्यविचार करना मदिरा पिना हिंशा करना जुआ खेलना चाल कपट चोरी ये इसका प्रवाह है बहा देता है इसमें जहां ये प्रवेश हुआ कि भादी अपराद करा देता है गर्व में ही जिनको भगवान की मंगल मूर्ती का दर्शन हुआ उन महाराज परिक्षित की बुद्धी में बैठ करके एक ब्रह्म रिशी का पराद करा दिया और शाप दिलवा दिया शाथ दिन में तच्छक्षर पड़सेगा महाराज परिक्षित गोलो हमारे या लोगों की क्या दुर्दशा करेगा कलियूग क्योंकि हम तो जान भूज करके वैसे ही आचरन करते हैं जिससे वह हम पर आक्रमन कर सके बारा वर्ष तक वो इंतिजार करता रहा महाराज नल दम्यंती के एक कुमार एक कुमारी प्रिवेट हुई जब कलियूग प्रिवेश किया तो उधर विपक्ष को पुष्ट किया इनके एक भाई थे जिनका नाम पुष्कर था बड़ा भाई राजा पद पर बेटता है ऐसा पहरे से राजपरिवारों में ये सिद्दांग था अब उसके हुदे में जलन हुई क्यों क्यों कि कलियूग का प्रिवाव पुष्कर ने विचार किया कि मैं इनको परास्त करूंगा दियूद की रा के लिए ललकारूंगा परास्त करके मैं राजा बनूगा गया महराज नल से कहा च्छत्री धर्म है कि यदि कोई ललकार है तो उसे युद्ध करना चाहिए तो मैं तुम्हें चुनोती देता हूँ आप दियूद की रा में उतरिये और मुझे परास्त कीजिये या परास्त होईए बुद्धी में कल्यूग बेठ गया था इस दिए महराज नल ने उसकी चुनोती श्वईकार कर लिए कल्यूग छल कपट का बहुत प्राक्रमी बहादूर है युद्धा ऐसा छल कपट पुसकर के शरीर में बैठ करके करवाता की पासे वही गिरते जिससे महराज नल की हार होती श्वर्ण के खजाने रत्म सौप थारते गए राज सिंगाशन दाओं पर लगा वो भी हार गए महल लगा वो भी हार गए जब कुछ नहीं बचा तो शरीर के आभूशन लगा दिए वो भी हार गए तो उस्ट ने कहा एक दाओं यदि दमियंती को तुम हार गए तो फिर एक दाओं लगा दो जीत गए तो पुरा राज हार गए तो खतम उन्हों ने का ये इतना मैं नहीं कर सकता ये नहीं कर सकता आदेश कर दिया पुष्कर ने कि हमारे राज्य में कोई भी नल को वस्त्र भोजन जल देगा उसे प्राणदंड की सजा दी जाएगी और महराज नल को निकाल दिया दम्यंती ने ये देप बहुत प्रयास किया था बीच में समझाने का कि ये दियुद की राज शर्म नास कर देती है इसलिए महराज यहीं बंद कर दो जब देखा कि उस दियुद की रा में उन्मत हो रहे हैं तो शार्थी को बुलाया और कहा मैं शमझ रहू कि मेरे अग बिपत्ती का शमया रहा है क्योंकि जब कोई गलत मार्ग में आगे बढ़ता है तो उसका परणाम बिपत्ती ही होती है हमारे कुमार और कुमारी को लेकर जाओ कुण्णनपुर जो हमारे पिता का घर है वहाँ छोड़ दो ये महराज के दिब्ब अश्व हैं रथ हैं इनको वहाँ छोड़ देना और तुम वहाँ टिकना ने ये सत्कुरुपक्ष बलवान हो चुका अगर जान जाएगा तो हो सकता है कुमार कुमारी को भी हानि पहुचावे और तुम वहाँ से गुत्त रूप्षे चले जाना जहां तुमारी इच्छाओ जब एश्पुसकर ने आदेश किया कि राज जिसके बाहर तुम निकल जाओ तो दम्यंती जी एक वस्तधारन करके महराज नल बाहर कोई भी नहीं महराज नल के सामने न सर जुका सकता है ना उनका श्वागत कर सकता है ने उसे प्राण धंड दिया जाएगा भै के कारण को शी बिपत्ती आई कि जंगल में गए तीन दिन तीन रात भूंप प्यास से व्याकूल कुछ पक्षी ऐसे दिखाए दिये जिनके पंख श्वर्ण के थे उनको लगा कि अगर इनको फशा लें और इनके पंखे बेच लेंगे तो कुछ अन्द मिल जाएगा जिससे प्राण कोशन हो जाएगा वो पक्षी आराम से बेठे थे अधोवस्त्रे से उपर डाला वो वस्त्र लेकर भी उड़ गए और उन्होंने कहा माराज मैं कोई पंखी नहीं हूँ मैं दिवत कीड़ा के पाशे हूँ तुम्हारे सरीर में अभी अधोवस्त्र भी अच्छा नहीं लग रहा था इसलिए मैं लेने के लिए निर्वस्त्र हो गए अब विचार किया पातिव्रत धर्म से युक्त महलों में शभाव में पवित्र और शुक पूर्वक रहने वाल दम्यंती मेरे कारण ऐसे भयानक कश्ट को भोगेगी उचित नहीं एक जंगल में देखा एक खंडहर जैसा बना हुआ था कहा आज रात्री यही शैन करते हैं और सुनो ये मार्ग जाता है जब आप इस जंगल से आगे बढ़ेंगे शर्वर मिलेगा पर्वत मिलेगा उस प वहां से पार होंगी तो रिश्यो के आस्रम मिलेंगे फिर आगे विदर्व देश की तरफ जाता है अगर कभी आशा उशर हो तो ये मार्ग आपको बता दिया है दम्यंती जिनका मैं शमझ गई आप मुझे त्याग ना चाहते हैं नहीं ये मार्ग क्यों बता रहे हैं आप कभी एशा मत करना मैंने एक राजा का वरण नहीं किया था मैंने सुखों का वरण नहीं किया था मैंने आप का वरण किया है आप जिस भी परिस्तिती में हो मेरे प्रितम हो मैं अपने प्राण आपके चर्णों में समर्पित करते हूं ऐसे समर्पित को त्याग देना उ हो गए आधा वस्त्रुन के शरीर का फाड़ा और अपने शरीर में लपेटा और छोड़कर दम्यन्ती जी को चल दे हैं जो उनकी नेन खुली देखा महाराज नल नहीं बहुत व्याकुल है वन में पुकार रहे हैं महाराज कहा था आपसे कि शर्णागत का त्याग ने करना चाहिए मैं आपकी शर्ण में हूँ यदि आप बिनोद कर रहे हो तो आप छुपा छुपी का खेल बंद करो मेरे प्राण व्याकुल हो रहे हैं आप प्रगठु का दर्शन दो इतने में एक भ्यानक अजगर विशाल काय वहां जाडियों में बेठा हुआ था वो अपनी स्वास से खीच कर दम्यंती को नजदीक लाया और निगलने लगा दम्यंती जोर से पुकार रहे थी कोई रक्षा करो तो एक जंगली ब्याध उसने आर्त भावशना दोड के गया एक सरवांग शुंदरी नवयुती को अजगर खा रहा है ततकाल उसके पास अस्त्र थे उसके मुख को फाल करके दम्यंती जी को निकाला आधा वस्त्र शरीर में था क्योंकि आधा महराज नल ले लिये थे और ऐसी सरवांग शुंदरी थी कि स्वयंबर के समय स्वयंदेव राजिंद्र, भवान अग्निदेव, वरुण देव, धर्मराज ये चारो महापुरुष स्वयंबर में गय हुए थे दम्यंती जी के पर इनोंने उन्हीं देवताओं के आराधना करके यही वर्दान मांगा कि मेरे पति महाराज नल हो ऐसी पातिरत धर्म के निष्ठाते है पहले तो उष्ठ ने इस पर्ष करके निकाला था रक्षा के भाव से, अब जे भी उनके अंगों के दर्शन हुए तो भेंकर काम बेदना जग्रत हो गए। कदम मत बढ़ा देना क्योंकि हम कोई शाधारण नारी नहीं है। पातिवरत धर्म से युक्त और दैवी संपदा से युक्त है। इस पर्ष करने की विभावना करने मात्र में तुम भश्म हो जाओगे। पर व्याध नहीं बात समझी नहीं। वो काम भावशे व्याकुल होकर जेही दम्यंती की तरफ बढ़ा पूरे शरीर में आग लग गई। देखते देखते वो राख हो गया। व्याकुल होकर महराज नल को खोशती हुई जब देखा कि वो कहीं नहीं दिखाई देखते तो समझ गई। उन्होंने हमारा प्याक कर दिया है। और जो रास्ता पती ने बताया मुझे वही मार्ग चलना चाहिए। बताय हुए मार्ग से जंगल से आगे निकली। शिंग व्याक भाद भ्यानक जन्तु से भरा हुआ जंगल दर्पते डर्पते हुँ। आगे बड़ी तो देखा कि एक आश्रम है बहुत से रिशिमुनी हैं जहां जल का आहार करने वाले किवल वायू पी कर रहने वाले सुखे पते खा कर तपश्या करने वाले शान्ती मिली हरदय में संतु के दर्शन से प्रणाम किया और कहा महराज मैं एक पती वरता हूँ मेरे पती संकट में है और त्याप करके मुझे पता नहीं कहां चले गए मैं उनकी दर्शन और प्राप्ती करना चाहती हूँ आप करपा करो तुरुन का दर्शन भी होंगे उनका शानिद्य भी मिलेगा तुम महारानी के पत में पुना विशिक्थ होगी लेकिन शमय है अभी ये शमय तुम्हें भी पती का धैरिपुर्वक काटना चाहिए आशिरवाद देते हैं कि तुम्हें पुना राज्जी प्राप्त होगा और तुम्हारे पती का तुम्हें शानिद्य मिलेगा पर शमय है अभी इतने में देखा ना अश्रम है न कोई रिशी मुनी सवंतर ध्या क्योंकि उशब दिब्वि महात्मा थे थोड़ी शांती मिली थी फिर व्याकुल होकर चली आगे देखा एक व्यापारियों का दल जा रहा है पीछे पीछे उनके चली कि सायद ये किसी राज्या नगर को जाएगा तो जंगल की आत्रा इनके सारे काट लेती है पीछे पीछे जा रहे थी रात्री में एक जगे सुन्दर शरोवर के समीप उनका शिविर लगा व्यापारियों के दल का जिसमें घोडे उटों में ये सब संपत्ती थी रात्री में सब सयन कर रहे थे कि भेंकर जंगली हाथियों का दल आया और आक्रमन कर दिया कुछ उसमें व्यापारी बचे उन्होंने का कोई न कोई ऐसा अमंगल कारी हमारे साथ है जिससे हम सब व्यापारियों में अमंगल हुआ पोजो दम्यनती जी सबसे अलग लता की ओट मेरा प्रिकाट उनुन शुनावा सहटी मेरा कशा दुर्भाग गहे कि मैं जिसके साथ होती हूँ वो विपत्ती को प्राप्त हो जाता है अकेले ही वहाँ सहत्रा के आगे देखा कुछ वेदपाठी ब्राम्हन जा रहे थे तो विचार किया ये किसी नगर में अजमान के हाँ जा रहे होंगे उनके पीछे पीछे चली वहाँ जाकर के ब्राम्वनों ने जब डगर में प्रिविश किया ते उनमत की तरह थे अपने पती के वियोक्षे व्याकुल, शरीर मली नवस्था को आधेस वस्त्र से शरीर ढके हुए तो कुछ लोग इने पागल समझ कर उपहास करते, कुछ बच्चे इत मारते ऐसे परिष्थिती देखो, जो महारानी पद में उनकी क्या परिष्थिती है गली में ही ब्रह्मन कर रहे थी कि शायद कोई हमें आश्रे दे दे इतने में वहाँ की जो रानी थी, वयोगर्धा, राजमाता उन्होंने उपर से महल से देखा इतने सरवांग शुन्दरी और ऐसी अवस्था को और लोग घेरे हुएं, मानो किसी पागल विक्षित खुनमत को इसका मतलब है ये कोई समय की परिस्थिती में ऐसी दसा को प्राप्तोई परिन में देवी संपदा दिखाई देती है दासी को भेजा, इस विवती को शमान पुर्वक महल में लाओ जब शामने आई, तो उन्होंने कहा कि देखकर मुझे लग रहा है कि तुम ना विक्षित हो, ना पागल हो, ना ऐसी दसा के लाइप हो तुम कौन हो उन्होंने अपने भाव को गुप्त करते हुए कहा महराज नल, जुए में सब कुछ हार चुके हैं और जंगल में, बन में निश्काशित कर दिये गए हैं उनकी राणी भी उनके साथ है तो हम उनकी शेवा में रहती थी अब जब राजा ही नहीं, तो फिर हमारे आदर कौन करेगा यदि आप कृपा करें और कुछ समय तक अपने यहां सरण में रख ले मुझे हर विद्या का ग्यान है दाशत तो कैशे किया जाता है, पूरी चतुरता है अर्था दाशी भाव की प्राप्ती, पूरी चतुरता है जो भी आप सिक्षाद चाहेंगी, वो जिसको चाहेंगी मैं दूँगी मुझे समस्त विद्याओं का ग्यान है पर मेरी शर्थ है राजमाता अगर ये शर्थ स्वैकार कर लो तो मैं आपके यहां रुखूंगी उच्छिस्टम नईव भुन्जीयाम न कुर्याम पारधावनम न चाहम पुरुशान अन्यान प्रभासेयम कथंचन मैं कभी किसी का जूठा नहीं खा सकती क्योंकि मैं पतिवरता हूँ केवल अपने पती का जूठा अम्यंती जी ने का मैं पतिवरता हूँ मुझे कभी किसी का जूठा खाने के लिए पेरित ना किया जाए मैं किसी के चरण नहीं छू सकती केवल अपने पती का इस पर्ष करते हूँ और आप कभी किसी पुरुष से संभाषन करने के लिए आदेश मुझे मत देना क्योंकि सैरंद्री दाशी पत अगर ये तीन बातें आपको श्वैकार हैं तो मैं आपके यहां सुख पुरुवक रह सकती हूँ यदि आपके आँ रहने पर किसी पुरुष ने कोई ऐसी चेश्टा की तो आपके द्वारा वो दंडनी होना चाहिए और मेरी शुरक्षा होनी चाहिए अगर मैं बात करूँगी तो केवल ब्रह्म रिश्यों से बात करूँगी वो भी अपने पती की खोच के लिए ऐसी बिवस्था में यदि शमर्थ हो तो आप स्वईकार करो मुझे यदि इसके विपरीत बात है तो फिर मैं आँ नहीं रुकर भी राजमाता ने का बेटा तुम्हें बिल्कुल चिंता ने करने ये बातें सुनकर मुझे बहुत सुख हुआ कि मैं एक देवी को श्वईकार करूँ ये शाधारन धर्म में नहीं होता ये अशाधारन धर्म है पाति व्रत धर्म मैं तुम्हारे शवभाग्य और इस व्रत निष्ठा को देख करके बहुत प्रशन हो आस्त से तुम हमारे यहां बेटा की तरह हो दाशे की तरह नहीं ये हमारी पुत्री है जिसका नाम शुनन्दा है तुम और शुनन्दा मेरे एक समान हो और शुनन्दा तुम इस देवी स्वरुपा युवती को शदय अपने समान मान कर अपने शाध रखो ऐसा आदिश किया सक्षियोंशी गिरी विश्वनन्दा ने दम्यंती को राजभवन में ले जाकर कहा इश्नान करोर वस्त धारन करोंका नहीं जब तक मुझे ये पता नहीं चलेगा मेरे पतिदिव किश वस्ता में तब तक मैं ना उप्टन लगा शक्ती हूँ ना श्रंगार कर सकती हूँ ना कोई नवीन वस्त धारन कर सकती हूँ बस आपके यां रहना है बस करशा करशा शमरपन मैं श्रंगार नहीं करूँगी नवीन वस्त ना भूशन नहीं धारन करूँगी मेरे पती का जब तक ये पता ने चलता कि वो कैसी परिष्टिती में है दम्यंती की इच्छा के अनुशारी उनके शाथ वरताव के आगे जैसा आप चाहें इधर महराज नल जब दम्यंती जी को छोड़ करके आगे वड़े तो एक गहन जंगल मिला वहाँ दावा नल लग चुका था दावा नल बाशों की रगड से जंगल में आग लग जाती बड़ी भेंकर आग वहाँ से आवाज आ रही थी पुल्णिश लोग भाराज नल मुझे बचा लिजिए सिर्फ आप ही बचा सकते हैं दोड़िये मेरी रक्षा कीजिए जितनी ज्वाला हो आप प्रवेश करोगे दाही का सकती जलाएगी नहीं मेरी और जहाँ चाहोगे वह आगनी प्रगट हो जाएगी ये अगनी दिवने बरदान दिया था इतना केकर वह दावा नल में प्रवेश कर गए देखो ऐसे सामर्थ सालियों को भी विपत्ती प्राप्थ होती है और कहा डरो मत अंदर जाकर देखा तो भेंकर नागराज करकोटक कुंडला का और बेठा हुआ था नाग ने कांपती हुए कहा महराज नल मेरा परिचह है मैं सर्पों में स्रेष्ट करकोटक हूँ मेरी जाती में होता है करकोटक नाग में मैं देव कोटी का नाग हूँ कोई शाधारन नाग नहीं हूँ एक बार नारज जी से मजाक कर दिया था तो उन्होंने आवेश्च में आकर मुझे शाप दे दिया और कहा तू इस्थावर की तरह एक जगए पड़ा रहे हैं फिर हमने काम ने तो आपसे उपहास में भी नोत किया नारज जी का उपहास कर दिया तो मेरे अंग आज उसी स्थन से जड़ता को प्राब मैं एक कदम भी नहीं चल सकता हूँ दावा नल ने घेर लिया मैं बस मुझाओंगा आप चाहो तो मुझे उठा कर बाहर कर दो जब मैंने नारज जी से प्रार्थना की तो उन्होंने का पुर्णिश लोग महराज नल जब तुम्हारा इस पर्ष करेंगे तो हमारा ये जो शाप है दंड है इससे तुम मुक्त हो जाओगे महराज मुझे बचा लो राजा नल ने आकर कहा तुम बिल्कुल चिंता मत करो आज से तुम साप्ष मुक्त हो जाओगे करकूटक ने का मुझे बाहर करो में तुम्हारा ऐसा मित्र बनूँगा कि सारे शंकटों को मिटा दूँगा मेरे जैसा प्रभाव शाली सर्पों में कोई नहीं होगा मैं हर समस्या का समाधान जानता हूँ आप सीक्र मुझे पहले यांसे निकाले महराज नल ने देखा परवताकार करकूटक ना कुए शदू छुटा मुटा नाव उनका इतना वजन में कैसे उठा सकता हूँ बोले इतनी शामर्थ मेरे में है कि मैं आप के उठाने लाइक बन जाओंगा सहज में उठा लिया गोध में लिया और उस दावा नल से उनको बाहर किया जब अगनी के प्रभाव शे बाहर निकले और छोड़ने किया तो करकूटक ने का ऐसे नहीं ऐसे मत छोड़ देना पहले कुछ पग चलते भी गिनो और जब मैं कहूं तब छोड़ना का एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ, दस जेवी दस कहा भेंकर रूप धारण करके डस लिया महराज नल को महराज नल को जेवी दसा तो ततकाल पूरा शरीर काला हो गया ततकाल और नाटे हो गया जो देव शरूप थे, वो अंतर हित हो गया गौर वर्ण, तीजश्वी शरूप, लंबा शरीर, अजान बाव जेसे सब खत्व नाटा और काला शरूप हो गया राजा नल ने का यही तुम हमारा हित किये बोले हाँ महरा तुम्हारा परम हित इसमें हुआ है बोले हित के लिए इतना ही कारे करेगा तुम्हारे रूप को छुपा दिया अब सत्रों से भे नहीं तुम्हें कोई पहचान नहीं पहेगा कि तुम महारा आज न लो, कहीं भी घुमो क्योंपि तुम्हारा रूप खत्म और ये बिष्ट तुमारे अंदर बैठे हुए कलियुक को हार छण जलाएगा और भैवीत होकर तुमसे निकलेगा और ये भी निकलेगा तुमारा साप सामराजी वापस हो जाएगा और तुम सुखी हो जाओगे ये कलियुक ही तुमारी बुद्धी में बैठकर कलेश दे रहा है मैंने कलियुक को डसा है अवो हर समय हमारे जहर से जलेगा और तुमारा रूप जो अंतर हित हुआ है ये तुमारे मंगल के लिए है जैसे उर्वसी जी ने साप दे दिया जार नपुल्षप अर्जुन जी को तो अर्जुन जी उदाश हो गए महाभारत जैसे युद्ध में करशे भी जैप्राप्थ होगी तो दिवराज इंद्र ने काए तुमारे लिए हित है जब अग्यात वाश होगा तो एक वर्ष के अग्यात वाश में ये साफ तुमारे वर्दान का काम करेगा धर्मात्मा पुरुष को एदि साफ भी मिलता है या आईत भी दिकाई देता है वो बड़ा मंगल कारी होता है और राजन ये मत सूचना कि मैंने धोखा दिया है ये कल्यूग बड़ा कपटी और शदव विनासकारी दुख देने वाला है अब मेरे विश्व से ये जलता रहेगा इसको कुरुधाग नी अंदर बहुत है इसलिए नाक में कोई शर्खा रहता है जहां बुद्धी में कल्यूग होता है यद्यप ये जल्दी नहीं अटेगा पर मेरे बिश्व के दा से ज्यादा दिन टिक नहीं पाएगा इसको भागना पड़ेगा सारे अंगों में कल्यूग के मेरा बिश्वयाप्त हो जाएगा और भैवीत होकर तुम्हारे आगे हाथ जोड़कर प्रणाम करके जाएगा कल्यूग का बल है छाल कपट मिठ्या भाशन मदिरा, मांश, दिर्कीरा, हिंसा ये नश्ट कर देता है समझाने पर भी समझ में नहीं आएगा अगर कल्यूग का प्रभाव तो समझाने पर भी समझ में नहीं आएगा हम समझाएं आपको बुरा लगेगा बिरोध भावा आजएगा क्योंकि उबेठा हुआ है आज से जंगल में कोई भी दाढ़ वाला पशू तुम्हें इस पर्ष नहीं कर पाएगा चाहे जितना बड़ा शत्रू हो जाए चाहे वो देवता ही क्यों नहो किसी भी देवता है वेदवित्ता का शाप तुम्हारे उपर आज से लागू नहीं होगा और कोई भी भेंकर विश्धारी जीव आपको डशेगा तो विश नहीं चड़ेगा और आज के बाद युद्ध में तुम्हारे केवल बिजय ही बिजय होगी कोई परास्त नहीं कर सकता चाहे जो युद्ध हो चाहे दित की रहो या चाहे अस्त्रू के द्वारा युद्ध हो और तुम्हारा नाम मैं नया रखता हूँ बाहुक अब अपने को नल मत बताना रूप छुप गया और शरीर की गठन बठन छोटी तुम्हारा नाम बाहुक है और जाओ मैं नहीं तुम्हारा मंगल देख रहा हूँ महराज जित्वपर्ण के शमीब जाए वो दिवत विद्या में बड़े निपुण है अयोध्यापुर के वो शम्राट है अयोध्यानगरी के इच्छवाप कुल में उत्पन हुए है वो श्रीमान है उनके अंदर एक बात की विशेश चा रहती है वो अश्व विद्या के राश्य को जानना चाहते है और विश्व में सबसे जदा श्रीमान के शमान कोई विश्व में नहीं वो धर्मात्मा राजा है धर्मात्मा के हाँ सेवक बनकर रहना भी उचित होता है जाओ उनके हाँ तुम उनके शार्थी बनकर के अपना परिशे देना मेरा नाम बाहुग है मैं अश्र विद्या में बड़ा प्रमीन हूँ मुझे सार्थी पत्पे रख लिया जाए वो धर्मात्मा है वो रख लेंगे यहीं से तुम्हारा मंगल प्रारंब हो जाएगा मेरी बात याद रखना तुम्हारी पत्नी तुम्हारे दोनों पुत्र शुक पुर्वक हैं शमय बितीत होते ही तुम्हारा राजी तुम्हें प्राप्थ हो जाएगा और यह वस्त्र लो रुमाल की तरह दिये जब तुम्हें अपने नल रूप में आना हो तो इस वस्त्र को ओर करके शंकल्प करना तुम्हें तुम्हारा असली रूप प्रकाशित हो जाएगा दिब वश्त्र रूप को प्रदान किया और ततकाल कर कोटक नाग अंतरधान हो गया नाग के अंतरधान हो जाने पर महाराज नल दस दिन चल करके अयो ध्यापरी पहुंचे और वहां के दितपर्ण राजा के नगर में प्रवेश किया महाराज दितपरण के सामने होकर उनको प्रडाम करते हुए का महाराज बिष्व में मेरे शमान अश्व बिद्या को जानने वाला कोई नहीं है इस शमय मैं बहुत संकट में हूँ और राजनीती की शमस्त कलाएं मुझे प्राप्त है कोई भी शलाह आप हमसे लेंगे वो तुम्हें बिजे ही प्रदान करेगी और विश्व में जैसी मैं रशोई बनाता हूँ उसका श्वाद होता है वैसा किसी के आप से नहीं होगा क्योंकि साक्षा धर्म का इवर्दान था शिल्प कलाओं का मैं प्रवीन हूँ जो कठिन कार तुम्हारे राजि में होगा वो मैं करूँगा यदि आप मुझे सरण दे सके और मेरा भरन पोशन कर सके मेरा नाम बाहुख है जितुपर्ण ने कहा कि बाहुख भला इतनी कलाओं में प्रवीन सेवक को कौन नहीं रखेगा तुम मेरे आँ निवाश करो तुम्हें जो कारी करना पशंद हो वो कारी कर सकते हो मुझे एक इच्छा रहती कि कोई ऐशा शार्थी मिले जो सीग ग्रामी हो क्या तुम मेरी च्छा नुशार पहुँचा सकते हो उनका महराज कभी ऐसा उशार आवे तो परिक्षा लेके देख लेना तो उनका तुम्हें मैं अश्वाध्यक्ष बनाता हूँ राच्की परिवार के जितने अश्व हैं और अपना निजी शार्थी चैन करता हूँ जो भाराज नल का शार्थी था उसका नाम वारशने था वो कुमार कुमारी को दम्यंती के माता पिता के यहां छोड़ कर जी तो पर्ण के यहां ही अश्व शेवा में था जे हुई उस ने देखा तो कहां आभास तो हो रहा है कि महराज नल हमारे शमी पागए है पर ना रूब है ना रंग है पर आभास हो रहा है सेवक भी पहले इतने निश्ठावान होते थे कि अपने श्वामी की गंद से ही पहचाल लेते थे होता है निष्ठा में बहुत सामर्थ होती है अमेर खुश्चरो गुरु निष्ठ थे गुरु की शिवाव किसी का इस पर्ष नहीं करते थे उनको अपने गुरु की शुगंध हाती थी यदि आसपास कहीं गुर्देव होते थे एक ब्रामन उनके गुरु देव के पास गरी ब्रामन तर गया बेटी का ब्या है बावा लोग अपनी कामना पूर्ती के लिए संतों के पास जाते हैं क्योंकि संतों के पास एक अमोग वस्तु है प्रनत कामदम जो भगवान के चरणार बिन्द हैं वो कहें या न कहें आपकी कामना अपने आप पूर्ण करेंगे क्योंकि आप जिनके दास के समी पायो उनके श्वामिश्चर शमर्त हैं वो देख रहे हैं अब आकिंचन संध उनका पर्षो आना चलो फिर उब्रहम मन गया महरा बेटी का व्याज़ है आपने कहा था पर्षो आना ओ पाधुका रिखे पाधुका ले जा जा रहा था अमीर खुष्छुरु 13 उंटों में हीरा रत नादि ले करके व्यापार करके आ रहे थे उनका मेरे गुरुदेयू की मेरे मालिक की कोई वस्तु है आसपास ओ आश्चर दिखा एक आदमी पादुका रख रुको रुको ये तो मेरे गुरुदेयू की पादुका है कहां से लाए तो उनका बाबा ने दिया है आपको पादुका दे दी बाबा ने कुछ जण के लिए एक दम गुरू ने पादुका हमें पादुका हमें तो बेटी का ब्या था धन चाहिए था बाबा ने लकडी की पादुका दे दी खुशला दिया पादुका दोगे मुझे अगर मुझे पादुका दोगे तो सेव को शेई इस त्यारा उटों में जितना भी इश्वर है उस अब ले जाओ होदोर अजी हो गया पादुका सर पे रखे गए गुर्दे उप पादुका लाया हूँ कितने की त्यारा उटों में जितना भी रतनोर अशर्फियां थी उस अब आ सस्ता लेया अगर गुरु निष्ठ है तो उसको अपने गुरु की गंद आभाश होती है ऐसे वो स्वामी निष्ठ है तो वार्षणे को आभाश हुआ कि महाराज नल मेरे पास है क्योंकि अश्विद्या में निक्म्र अपना प्रधान लक्षन बताया तो अश्विशाला में उनको वार्षणे ने बड़े गौर से देखा लेकिन कोई लक्षन महाराज नलका क्योंकि करकूटक नाग ने दस लिया था पर बहुत प्यार से बाहुक के साथ एक एक चेश्टा पर नजर करने लगा चेश्टाओं से उसको लगता कि मेरे महाराज की भी ऐसी ही चेश्टा थे पर वो ऐसे काले नहीं थे वो ऐसे नाटे नहीं थे देव पुरुष्टे पर मुझे आभाश हो रहा है मेरे महाराज है दम्यंती एक आंगत में चिंतन करते हुए मन में विचार किया कि कब तक इनके हां रहोंगे और मेरे पती कैसे है मुझे कैसे पता चलेगा इधर महाराज नल जब एक आंगत में होते तो सोचते मेरे जैसे आप राधी कौन होगा जो पति वरता पतिनी को एकांगत जंगल में ऐसे छोड़ कर चला पता नहीं क्या हुआ होगा दम्यंती जी का जब एक आंगत में होते तो आर्थ दुखी हो करे किस लोग गाते क्वानुशा छुत्पिपाशार्ता श्रान्ता सेदे तपश्च्वनी इश्मरंती तश्यमंदश्य कमवासाद्यो पतिष्ठती भूख्षे प्यासे बिडितोने पर भी हर अपमान शैने पर भी उस तपश्च्वनी ने मेरा साथ नहीं छोड़ा और मैंने उससे सोते भी छोड़ दिया मैं कितना दिखकार है मेरे दुखी वो करेकांत में विसके एक दिन रातरी के समय वही एकांत में इस लोग बोल रहे थे वार्षने ने कहा कि सार्थी बाहुक ये इस लोग तुम क्यों बोल रहे हो मेरा हदय वी जिरुन होता है जब तुम इस लोग बोलते हो क्योंकि ऐसा कुछ लगता है कि इस इस लोग में मेरे महराज नल की बात है उनका आश्मन हाँ कुछ मिलती जुलती कहानी ऐसी है किसी की एक बड़ी ही साध्वी पतिवर्ता पत्नी थी शमय बदला संपत्ती नश्ट हुई पर पत्नी ने शाथने छोड़ा पर पत्ती ऐसी परिस्थिती में उसको शुख मिले इसलिए उसका त्याग कर दिया यही स्लोक मैंने सुन लिया था तो एकांत में कभी कभी गालिया करता हूँ समझने ने दिया बिवश हो कर एक श्लोक गालिता हूँ जब रात में एकांत होता है तो उस राजा की बात यादाती है और यह श्लोक में गापड़ता हूँ जब राज्य का परण हो गया पत्नी भी चले गई अब जीवन किस काम का कैशे पता लगाओं एकाम्त में महाराज नल विचाल करते इधर दम्यंती के जो पिता थे कुण्णनपूर के राजा भीम जी उन्होंने कई ब्राम्मनों को का एक हजार गव और इतनी अशर्फियां देंगे कहीं भी दम्यंती के आप महाराज नल का कहीं भी पता लगे जो सूचना देगा उसे एक नगर एक हजार गवे इतनी स्वरण रास बहुत से तपश्वी जो ग्रेस्त ब्राम्मन थे राजपरिवार से जिनका पोशन होता था वो डूढ़ने के लिए निकले ब्राम्मन बड़े प्रशन मुद्रा में दसो दिशाओं में फैल गए तपश्वी ब्राम्मन जनों में बड़ी सामर्थ होती थी तप बल बिप्रशदा बरियारा तिनके कोप को रखवारा तपश्या ही उनका धन होता था सईयम्न जगत मंगल के लिए इनका शुरूप होता था महराज नल को या दम्यंती जी को वो खोजे पर कहीं नहीं दिखाए दिये शुदेव नाम का एक ब्राम्मर संयोग वशाथ चेदी नगरी में प्रवेश किया और वहाँ वारता की तो उन्होंने का यहाँ और कोई तो नया नया एक दाशी आई है महल में जो कभी महल से बार नहीं निकलती और नगर में तो कोई नया आशा आया नहीं ब्राह्मनों के लिए रोक नहीं थी महल में राज़दर्वार में कहीं भी बिना किशी अनुमती के जा सकते हैं पर्ण श्वस्तिवाचन करते हुए महल में प्रविष किया सुधियु नामक ब्राह्मने शभाँत जोड़ करके उनको नमश्कार किया तो वहीं राजमाता के शमी फी बिराजमान थी दम्यंती आप तुकि बच्पन से देखा है उनको तुकि वहीं पली बड़ी हुई दम्यंती जहां पली पोशी तो यह तो आचारी थे तो देखते ही शमस गए वही वस्त वही मलिंता वैसे धारण के वे थी आवी तक पोशाग नहीं बदली अगर मेरे पती शुक पूर्वकों तो मैं वह अन्य वस्त धारण कर सकती है अगर मेरे पती आधावस्त्र पहने जंगल में जब तक शूचना नहीं मिलेगी वैसे केशा अपने इस्ट दिव की प्रतिशमर्पन पती का मतलब होता है प्रीतम श्वामी किसी एक इस शम्मंध में भगवत भाव कर लिया जाए तो मंगल हो जाके से भगवत भाव से बहुत जल्दी कल्यान हो जाता है शुदेव ब्राह्मन ने राजकुमारी द्यम्यंती को देख करके पहचान लिया मन ही मन का मैं बाल्यावस्था में जेशा देखता था ब्याह किश्व में जेशा देखा था वैशा ही इस मली नवस्था में भी रूप प्रकाशित हो रहा है ये देवी द्यम्यंती ही है मन में विचार करके उन्होंने कहा कि तुम एक शन के लिए मेरे शामने आओ द्यम्यंती जी शामने आई कमंडल से जल लिया ऐसे मस्तक पोचा तो मस्तक में दिब थेजों में तिलक जैसा उनका जन्म से चिन्न था उस चिन्न को देखा और का मैं समझे तुम द्यम्यंती हो ना देखो पति दर्शन के लिए लालाई थो हम हर उपाय करके तुम्हें तुम्हें तुम्हारे पतिश्र मिलाएंगे मैं जो पूछू उत्तर दे दिजे दम्यंती के लक्षणों से दम्यंती को पहचान करके जवेशा कहा तब दम्यंती जी के आँखों के आशों ने उत्तर दिया तो उनका आप चिंता मत्तुर तुम्हारे पिता तुम्हारे माता शकुषल है और जो तुम्हारे बालक है वो भी शकुषल है तुम्हारी खोच करने के लिए पिता ने हम सास्त्रों ब्राम्मनों को भेजा है मैंने तुम्हें पहचान लिया है अब तुम्हें शोक करने के आवशक्ता नहीं जो धर्म से चलता है धर्म उसकी रक्षा करता है थोड़ी दिन के लिए भले संकट पड़े ये वारता राजकुमारी शुननदा ने सुना तुम माता से का हो जो सेरेंद्री दाशी न उसके समीव पेक ब्राम्मन देवाए हैं और वो कुन्ननपुर के से आये हैं और राजा के निजजन हैं और ऐसा कह रहे कि दमेंती शंबूदन कर रहे तो वो रो रही है आप चल करके जानकरी की जिए क्या विशे है राजमाता उसिस्थान पर आई राजमाता ने शुदेव ब्राम्मन को प्रणाम करके कहा कि क्या तुम इस शुवती को जानते हो लक्षनों से तुवे बहुत शोभाग्वती और शतिशाध्वी है पर आज तक हुँ इसका परिशे नहीं जान पाई यदि आप जानते हो तो आप करपा करके बताईए तो उनका राजमाता ये विदर्व देश के राजा महातेजश्वी भीम की पुत्री है और इसका नाम दम्यंती है वीर शेन पुत्र महाराज नल इसके पती है पुर्ण श्लोक महाराज नल की पतिवरता पत्री राज्य परण हो जाने पर दिवत कीड़ा में सब कुछ हार जाने पर इस सवस्था को प्राप्त हुई है इनके पिता ने हम ब्राह्मनों को खोज के लिए भेजा है तो शोभागी से हमें दिखाई दे गई आपके महल में सुरक्षित देखकर हमारा हरदेशी तल हुआ इसकी भौँ के बीच में एक जन्मजाद चिन है जो जल से साफ करके दिखा है इसके ललाट में जो चिन्द है उससे मैंने इनको पैचाना नहीं तो इनके शरीर की भेशवूशा ऐसी थी कि इने पैचाना नहीं जा सकता था ये ललाट वरती चिन्द किसी तेजश्वी और तपश्वी में होता है सुदेव का वचन सुन करके जो उस राज माता ने ललाट के चिन्द को देखा तो वो आश्चर चेकित हो गई बोली जब ये प्रगट हुई थी तब मैं वहीं थी ये मेरी बहन की बेटी है मैं इसकी मोशी हूँ हरदेश से लगया और का बेटा आज तक मैं नहीं जान पाई तुम दाशी रूप से रहे तुम तुम मेरी बेटी हो मेरी बहन की बेटी तुम मेरी बेटी हो राज माता ने हरदेश से लगा करके दुलार किया उन्होंने का मा जब तुम मुझे जाना नहीं तो मा की तरह रख रही थी कोई मेरे साथ ऐसा भद्र बिवार नहीं हुआ वास्तिविक तुम माहे हो उनुन का जैसा तुमारे पिता का घर वैसा मेरा घर जैसे मेरा एश्वर ऐसा तेरा एश्वर आप तुम बिल्कुल निश्चिन्थो करके रहे मुझे तो पैचान ही नहीं हुई थी तुमारी उनुन कहा कि मैं आ रहूं तो ये मेरे लिए अधिक से अधिक शुक्दायक होगा इसमें शंसे नहीं पर मुझे अपने पती की खोच करनी है इसलिए मुझे पिता के पास जाना पड़ेगा और जब से पती का राज निश्काशन हुआ सबसे अपने बच्चों को भी नहीं देखा है वो हमारे माता पिता के पास मैं उनको जा करके शुक पहुँचाने की चिस्टा करूँगी और पती का जो परमधर्म है पती को दुख से निवर्त करना वो मैं करूँगी यद मेरा कुछ प्री चाहती है तो इसी समय सीगर घामी ऐसी सवारी की बिवस्ता करूँगी मैं अपने पिता के पास पहुँच जाओ दम्यंती ने जब वेशा कहा तो राज माता ने बहुत से सैनिकों और सामाग्रियों के साथ दम्यंती को महराज भीम के हाँ भेजा कुछी समय में राजधानी में विदर्व देश में प्रवेश किया तो जब महराज भीम को पता चला दम्यंती जी की खोच करके ब्रह्मन उनको लेके आ रहे बड़ा शुक हुआ पुरी राज़ में उल्लाश हुआ आकर के माता पिता ने हदर से लगया जो कुमार कुमारी बच्चे थे उनसे दम्यंती जी मिली माता से बहुत लिपट करके रो करके कि इन ब्रह्मन को पुर्ण शुक प्रदान किया जाए क्योंकि इन्हों ने हमारी खोच कर ली तो मुझे पता है कि ये राजा की भी खोच कर लेगे मा बस मेरा साहयो की ये करना है कि मैं जो कहूं महराज को पिता को भी पता नहीं चलना चाहिए शुदे ब्रहमन को एक महानगर कई हजार गवें स्ट्वर्ण मुद्राय दी गई कहा आप विश्राम कीजे दम्यंती ने कहा यद्यपी मां से ये बाते नहीं कहनी चाहिए पर मैं कह रहे हूं लाज छोड़ कर कि महाराज नल के बिना जेतनी स्वाशे हमारी जारी हो शब्यर्थ है यदि आप हम पर थोड़ा भी प्रेम करती है तो अपने गुप्द ब्राह्मनों के द्वरा ये खोच करवाएं कि महाराज कहा है और वो ऐसे ब्राह्मन होने चाहिए जो विद्वान हो और बड़े प्रवीन लक्षणों को जानने वाले हो कुछ ब्राह्मन बुलाए गए तो उन ब्राह्मनों से कहा कि मैं जो इस लोक बोलने में इस लोक याद करो हर शभा में, हर नगर में, हर गाओं में जाकर बस ये इस लोक तुम गाते भी निकलना जहां महाराज नल है ये इस लोक सुन करो रहे नहीं सकते जरूर तुमसे बात करेंगे क्वानुत्वंकित वच्छित्वा वस्त्रारधं प्रस्थितो मम उच्ष्रज्य विपने सुप्टा मनुरक्तां प्रियां प्रिय शावय थात्वया द्रिश्टा तत आस्ते तत प्रतीक्ष्णी दैह माना भ्रशं बाला वस्त्रारधेना विशं बृता तश्यारुदत्याहसततं तेन सोकेन पार्थिव प्रशादं कुरुवई वीर प्रतिवाक्यं ददस्वच्छ। ये तीन इश्यों हर शभा में गाना और जहां कोई उत्तर दे उसके रूप उसके लक्षाण उसके बातें अक्षरसा याद करके बोलना अपनी एक भी शब्द मत मिलाना जो वो बोलें जैसा बोलें एक एक शब्द मुझे बताना के प्रविर्ण ब्राम्मनों ने इस लोग के याद कर लिया इसका अर्थ था ओ जुआरी प्रीतम तुम अपने शमर्पित पतिनीशे ऐशा बिवार केशे कर सकते हो कि वो शोती है और उसका आधावस्त फाल कर अपने शरीर को ढग कर आप छोड़ कर चले जाते हो जिश अवस्ता में तुमने छोड़ा था उसी अवस्ता में आध भी वो है वो यूती विर्हाग्न में जल कर केवल आप के लिए जिवित है अए वीर क्या तुम्हारा यही करतप है क्या तुम अपनी उस प्यारी शर्णागत पत्नी पर कभी करपा करोगे यदि आज भी तुमारे हरदय में उभाव है तो प्रतिवाक्यम्ददश उत्तर दीजिए ये श्लोग ब्राह्मन लोग अलग अलग राज्यों में जा करके श्लोग गाते कोई उत्तर नहीं मिलता आगे बढ़ते जाते किशी को ये पता नहीं चलता कि ये ब्राह्मन लोग इस लोग गाते हुए नगरों में क्यों घूम रहे हैं दम्यंति के भेजे हुए ब्राह्मन जम महाराज रितुपर्ण की शभा में गए और जे ही ये श्लोग गाया तो शारती पद में बाहुक रूप में महाराज नल थे जे ही श्लोग शुना सभा से उठ खड़े हुए क्योंकि शभा में तो बोल नहीं सकते हुए जो ब्राह्मन वहां सभा से निकले तो जितुपर्ण की सभा से आये हुए ब्राह्मन से प्रणाम करके बाउप ने का कि मैं शारती हूँ तोम्हारा इस लोग शुनकर मेरे को कुछ कहने का मन होता है मुझे देख रहे हो छुटी छुटी भुजाएं नाटा सुरू काला सरीर पर वानी में बड़ा अम्रत था उन्होंने का एक श्लोप मैं गता हूँ जिसके द्वारा भी तुम पेरित भेजे गए हो इस लोग शुना देना वैशम्यम अपिशंप्राप्ता गोपायंति कुलस्त्रियाह आत्मानमात्मन्वासत्यो जितास्वर्गो नशन्शया जो उद्दम सुभावाले इस्त्रियाह होती हैं भारी संगटों में भी धर्म का त्याग नहीं करती हैं उरक्षा करने में अपनी स्वयम शमर्थ होती क्योंकि धर्म उनके साथ होता है इसी सत्य को जान करके तुमारे पती ने तुमारा त्याग किया है इसी सत्य को जान करके कि तुम शमर्थ हो तुम्हारा कोई भी कोई किसी तरह से हानी नहीं कर सकता और तुम्हें शुक प्रदान करने के लिए क्योंकि धर्म की जो रक्षा करता है धर्म उसको सुरक्षित रखता है इसी सत्य को मैं जानता हूँ अर्थात मैंने तुम्हारा त्याग नहीं किया सत्य को शाक्षी करके तुम्हें सुख देने के लिए और तुम्हें शमर्थ जान करके तुम्हें कोई छू नहीं सकते और देखो ना ब्याद छूने की चेस्टा की भश्म हो गया जिसे तुम सोच रही हो कि वो छोड़ कर चला गया वो भारी शंकट में था कोई भी शुक या कोई भी शाधन ऐसा नहीं था जिससे तुम्हें वो शुक पहुचा सके ऐसी दशा में उसने त्याग ही उचित समझा जिससे तुम्हें शुक प्राप्त हो इसलिए कभी आपको उन पर क्रोध नहीं करना चाहिए इशारे के लिए मैं जरूर बता देता हूं कि जिसने जीविका के लिए श्वर्ण पंख लेने के लिए अपना धो वस्त्र भी डाल दिया वो जीविका केवल तुम्हारे शुक के लिए थी वह ये आज भी तुम्हारे शुक के लिए चिंती थे क्योंकि ये बात केवल महाराज नल जानते दूसरा नहीं बाहुक की बात अक्षरशा याद करके ब्राह्मन देवतास्ची दे महल में आये महाराज को शूचित किया कि मुझे राजकुमारी श्यम मिलाया जाए राधाव लवलाव